देखो भाई, मुद्दे की बात तो ये है कि पैसा बोलता है। पैसा है तो सब पूछेंगे, रिश्तेदार पूछेंगे, रिश्ते आएंगे, घर वाले भी ताने नहीं देंगे। वरना अगर आपके पास पैसा नहीं है ना अकाउंट में, घर वाले ताने देंगे, रिश्तेदार दो बातें बताएंगे आपके बारे में, अरे देखो भाभी जी उनका बेटा तो बिल्कुल काम नहीं करता, इस तरह की सारी चीज़ें होंगी। और मोना हो गई, रुकमनी हो गई, श्रेया हो गई, मानसी हो गई, ये सब जो भी आपकी गर्लफ्रेंड का नाम होगा सब छोड़ के चले जाएगी। तो इस वीडियो को ना अंत तक देखेगा अगर आप चाहते हो कि भाई जीवन भर हम सुखद जीवन जिएं और पैसे की तंगी ना हो। Because today I am going to tell you almost सात से आठ पॉइंट बताऊंगा, जिसके कारण अगर आपने जो चीज़ें मानी नहीं, छोटी छोटी मगर मोटी बातें होंगी बट मानी नहीं, तो आप ब्रोक हो सकते हो। तो चलिए, पहला पॉइंट होता है लाइफस्टाइल क्रीप कहते हैं। क्रीप मतलब धीरे धीरे घुस जाता है, C R E E P. अब आप लोग सोच रहे हो कि भैया ये क्या चीज़ है, इसको सिंपल तरीके से मैं बताता हूँ। क्या होता है कि मान लो आपकी आज नौकरी लग गई, एक बढ़िया IT company में काम कर रहे हो, आठ लाख की सीटीसी कैंपस से लग गया, मिठाई विठाई बांट ली है आपने, बिल्कुल मज़े कर रहे हो। अब आपको अंदर से एक फीलिंग होती है कि यार अभी पहली पहली बार नौकरी लगी है तो पैसे तो उड़ाने पड़ेंगे, बिल्कुल ये तो हमारा राइट है, हमारा हक है। तो आप नई बाइक खरीद लेते हो कि नहीं भैया हमको केटीएम दिखानी है अब तो सबको, तो केटीएम खरीद ली। उसके बाद भी आपका जी नहीं भरता तो आप अपने अपग्रेड और ऐसे कर लेते हो कि घूमने फिरने के प्लान्स बना लेते हो कि now will go to Bali, नहीं तो दुबई चले जाते हो, पूरी दुनिया दुबई जा रही है पता नहीं क्यों, तो दुबई जाते हो, ये करते हो वो करते हो। तो क्या हो जाता है कि आपकी मंथली आठ दस हज़ार रुपये सेविंग हो जाती है, जिसको आप थोड़ा अपने इमरजेंसी में रख लेते हो, सेविंग कर लेते हो, थोड़ा बहुत म्यूचुअल फंड कर लेते हो कि आप सीरियस हो गए। इसके एक दो साल बाद आपकी सैलरी बढ़ जाती है कि एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस किया, आपकी सैलरी बढ़ा दी गई है तेरह लाख की सीटीसी। अब क्या करते हो, अब इंस्टेड ऑफ आपके पास देखो आपकी लाइफ चल रही है पहले वाले सैलरी पे भी अच्छी खासी चल रही है, लेकिन अब आप अपनी लाइफस्टाइल अपग्रेड कर देते हो। इंस्टेंटली आप क्या करते हो कि भैया पहले तो अपन यूट्यूब पे अभिषेक भाई के वीडियोस देख के लाइक करते थे, शेयर करते थे, कमेंट करते थे, अब हमारे पास पैसा आ गया तो हम नेटफ्लिक्स का भी हाईएस्ट प्रीमियम वाला लेंगे, अमेजॉन प्राइम का भी लेंगे और टेलीग्राम से डाउनलोड नहीं करेंगे। और उसके साथ साथ अब घूमने के साथ हम साल में दो इंटरनेशनल डेस्टिनेशन जाएंगे because ज़िंदगी ना मिलेगी दोबारा, और ये सब करेंगे। यही होता है लाइफस्टाइल क्रीप। क्या आपको पता है दुनिया का one of the finest actors, Pirates of Caribbean movie देखी है ना, जॉनी डेप, उसके भी हवाले निकल गए थे बिकॉज ऑफ दिस. सोचो जो सबसे ज़्यादा चार्ज करता था मिलियन मिलियन डॉलर मूवीज़ के, उसके हवाले निकल गए, तो हम तो मियर मॉर्टल्स हैं भाई साहब, उसके हवाले निकल गए थे। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे उसको मूवी से पैसे आ रहे थे, दारू, अय्याशी, घूमना फिरना, इसमें इतने पैसे खर्च किए कि उड़ा दिए। तो पहली चीज़ ध्यान रखो कि आपका जब लेवल बढ़ भी जाए, मान लो सैलरी बढ़ रही है, इनकम बढ़ रही है, जो भी बढ़ रही है, तो वो जो सरप्लस है अगर आप अच्छे से सस्टेन कर सकते हो, खुश रह सकते हो ना, तो उस सरप्लस को जितने जल्दी हो सके निवेश करना शुरू कर दो through index fund, mutual fund, ETF etcetera, इन सारी चीज़ों पे या सेल्फ की लर्निंग पे करो। That is something which is going to help you out. एक और चीज़ जो बहुत लोगों को पीछे कर देती है वो होता है credit card debt and student loan. देखिए सिंपल सी बात है, आपसे और हमारे जैसे लोग बहुत बार ऐसा होता है कि we are not coming from a very big family की सब कुछ स्पॉन्सर्ड हो जाए ये सारी चीज़ें। तो बहुत बार हम लोग क्या करते हैं, हम लोग खर्च करते हैं कुछ ऐसी जगहों पे कि स्टूडेंट लोन ले लिया, थोड़ा स्पेंड कर दिया उस चीज़ पे, जो कि विच इज़ क्वाइट नेचुरल, जितना हो सके हमें अवॉइड करना चाहिए, बट कभी ना कभी लेना पड़ता है। अब आपने अगर ये सारी चीज़ें ले ली हैं, ठीक है, तो अब दूसरी चीज़ क्या हो जाती है कि मैं ले, ले तो ली है बट चुकाना पड़ता है, और बहुत लोगों का ना आधा जीवन इसी में निकल जाता है। 10-15 साल आफ्टर टेकिंग अ जॉब वो स्टूडेंट लोन में ही चले जाता है। आपको ये समझना है कि आपको जैसी नौकरी मिले, your first priority has to be कि मेरे को स्टूडेंट लोन से कितने जल्दी निकलना है। इसके लिए आप क्या कर सकते हो, थोड़ा उस पर ऐड कर देते हो, आप रीफाइनेंसिंग करवा सकते हो। बहुत बार क्या होता है कि हमने जो एग्जिस्टिंग लोन लिया रहता है उसका शायद रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा रहता है। आप जाके ढूंढो ऐसी कंपनीज, ऐसी बैंक्स जहां से आप रीफाइनेंस कर सकते हो अपना loan on a lower interest rate. तो ये चीज़ आप करोगे तो आप जल्दी भी पे बैक कर पाओगे और कम दाम पे कर पाओगे। और एक चीज़ क्या हो जाती है कि हमारे देश की अगर बात करें तो मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, they are spending on status, they are not spending on value. वाह क्या लाइन है। तो आपको एक चीज़ समझनी है दैट, uh, हमारे इसमें क्या हो जाता है, हम गाड़ी इसलिए नहीं लेते क्योंकि हमको कम्यूट की प्रॉब्लम है, हम गाड़ी इसलिए लेते हैं बिकॉज शर्मा जी के बेटे ने ले ली है। हम अपने बच्चे को इंटरनेशनल स्कूल इसलिए नहीं भेजते बिकॉज हम अंदर से चाहते हैं, हम इसलिए भेजना चाहते हैं बिकॉज हमारी वाइफ की जो सहेलियां हैं वो किटी पार्टी में क्या बोलेंगी। ये सब समझ के आपको समझना है, आप खर्च करो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन वैल्यू पे करो, एक्सपीरियंसेस पे करो, जो चीज़ आपको लिटरली खुशी देती है, जो आपके प्रोग्रेस में हेल्प कर सकती है, ग्रोथ में कर सकती है, उस पे करो। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक तरीका होता है, आप अपनी लर्निंग पे ध्यान दो, आप बुक्स पे ध्यान दो। अगर आपको बुक्स पढ़ने का शौक नहीं है तो आप एटलीस्ट सुन सकते हो। और वैसे सुनने की अगर बात करूँ तो KukuFm, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, one of the best platform है। इनफैक्ट जो आज अपन मनी की बात कर रहे हैं उसके ऊपर एक बहुत ही प्यारी सी बुक समरी है जिसका नाम है द साइकोलॉजी ऑफ मनी। बहुत लोग वो किताब शायद पढ़ नहीं पाते ये सोच के कि यार पढ़ने का मन नहीं करता, तो आप जाके इसकी बुक समरी यहाँ पर सुन लो। ऐसे ही हज़ारों से ज़्यादा किताबें यहाँ पर अवेलेबल हैं और सेवनटीन्थ ऑफ दिस मंथ तक अगर आप डाउनलोड करते हो विद द कोड BR50 तो आपको 50% ऑफ भी मिल जाएगा। तो भाई किस चीज़ का वेट है, do go and check out, अपना वैल्यू पे एडिशन करो। तो मॉरल यही है कि आपको जितना हो सके खर्च अपने वैल्यू पे, और सबके लिए वैल्यू अलग हो सकता है, आपके लिए कुछ और हो सकता है, आपके पड़ोसी के लिए कुछ और हो सकता है, आपके बेटे के लिए कुछ और हो सकता है, वाइफ के लिए। तो understand it doesn't has to be, otherwise again आप ब्रोक रह जाओगे।
नेक्स्ट चीज जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है ना, पे चेक टू पे चेक चलना है। अरे भाई साहब, कल हो ना हो, कल क्या हो किसने जाना, इसलिए सारा का सारा हमें पैसा है उड़ाना। ये सोच के लोग pay check to pay check, pay check to pay check in the sense चालीस हज़ार की सैलरी, लास्ट में मंथ में आपके पास पंद्रह दिन बाद दो हज़ार रुपये बचते हैं और आप सोचते हो तो कहाँ जा रहे हैं मेरे पैसे, I don't know where is my money going on. आपको समझना है ऑलमोस्ट 75%, आप अकेले नहीं हो, 75% of the people do this same thing and these are the same people जब कोई क्राइसिस होती है, जब कोरोना का क्राइसिस हो गया, जब कोई भी क्राइसिस होगी, ये सबसे ज़्यादा परेशान हो जाएंगे। क्यों परेशान हो जाएंगे? बिकॉज भाई ये तो पे चेक टू पे चेक। हमेशा इसके लिए एक मैं अगला हिंट आपको देता हूँ, आप कर सकते हो रिवर्स बजटिंग। ये this is the next point. आप सोचोगे रिवर्स बजटिंग क्या है? हम लोग बेसिकली बजटिंग कैसे करते हैं? मेरे पास आज, अ, लेट्स से सौ रुपये है, तो मैं सौ रुपये से खर्च करता हूँ, अपना बजटिंग निकाल लेता हूँ। हाँ, दस रुपये इसको जाएंगे, पाँच, पाँच रुपये इसको जाएंगे, पंद्रह रुपये दूध वाले, ये, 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 लास्ट में बचे मेरे पास बीस रुपये, ये मेरी सेविंग्स हो जाएंगी। आप रिवर्स कर दो, आप सबसे पहले ये निकाल लो कि मैं इतना percent, twenty percent is something जो मेरा इमरजेंसी फंड है, उसको मैं छूंगा नहीं, उसको मैंने साइड में रख दिया, बाकी जो है उनमें से मैं अपना कैलकुलेशन करूंगा। This is called reverse budgeting. The moment you do this thing, आप अपनी चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हो। तो ये आपके लिए सबसे ज़रूरी कि आप अपनी रिवर्स बजटिंग कर लो। एंड टॉकिंग अबाउट कंट्रोल, जो कि मेरा एक नेक्स्ट पॉइंट था, आपको समझना है तीन, थ्री मेजर एक्सपेंसेस होते हैं हर किसी के जीवन में, चाहे आप हो, चाहे मैं हूं, चाहे कोई भी हो, एटलीस्ट इंडिया में रहते तो ये कन-, अ, तो आपका होना ही है, इसको आप हटा नहीं सकते हो। कौन से? पहला खाना, food. Until unless we don't eat हम जिएंगे कैसे? इनफैक्ट कुछ खुशी के लिए भी हम खाते पीते रहते हैं, तो वो ज़रूरी है। दूसरा घर, इट कुड बी रेंट और it could be your own house, तो वो चीज़ हो गई। बाय द वे, अगर आप चाहते हो मैं rent versus owning a house पे भी वीडियो बनाऊं तो कमेंट्स में रेंट लिख देना, मैं उस पे भी जल्द वीडियो बना दूंगा। तो दूसरा चीज़ क्या हो गया, रेंट वर्सेस हाउस हो गया। तीसरा, आज के टाइम पे आप कहीं पर भी रहते हो, आपको कहीं ना कहीं जाना पड़ता है, कम्यूट करना पड़ता है, ट्रैवल करना पड़ता है, तो ट्रैवल एक्सपेंस। ये तीन ऐसे एक्सपेंसेस है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में आप इसको हटा नहीं सकते हो, आप निगलेक्ट नहीं कर सकते हो। अब कोई अगर मनी गुरु आके बोले आप ये बंद कर दो, सेविंग करो, ऐसा हो ही नहीं सकता, ये तो होंगे। But what we can do is we can control our expenses on this. कैसे? मान लीजिए आपकी सैलरी चालीस पचास हज़ार रुपए की है, तो क्या ज़रूरी है आपको इसी साल पूरी फैमिली को लेके इंटरनेशनल वेकेशन पे लेके जाना है? नहीं है ना। आप अपने आप को एक टारगेट दो कि मेरी जब आमदनी सत्तर हज़ार रुपये हो जाएगी तब मैं जाऊंगा। बट जस्ट बिकॉज आपके दोस्त लोग क्रेडिट कार्ड स्वाइप कर करके जा रहे हैं, that is ideally not the best situation my dear friend. तो आपको क्या करना है, आप अपने आप को टारगेट दो, यस अभिषेक अपनी सैलरी बढ़ा फिर घूम।
आज अगर आप लोग देखते हो फॉर एग्जाम्पल this जो अपना कर टॉक्स पे देख रहे हो, I have got nine schedule for this month. ये वीडियो चलता है पता नहीं कितने हैं, नाइन शेड्यूल। अब आप कैलकुलेट करोगे नहीं अभिषेक घूम रहा है मैं भी घूमूं, तो भाई अगर आप एक साइड का भी फ्लाइट करते हो विद जीएसटी आज के टाइम पे आठ से नौ हज़ार हो जाता है, और सिर्फ जाओगे तो नहीं आओगे भी सही, सिंपल सी बात है। अब अगर आपकी सैलरी पचास हज़ार रुपये है, आप आठ नौ बार आना जाना, नौ इंटू दो अठारह, एटीन टाइम्स आप कैसे अफोर्ड करोगे? बट हाँ, आप बोलते हो कि यार मैं इतना कर सकता हूँ कि मैं साल में दो तीन बार, दो बार डोमेस्टिक कहीं पे ट्रैवल करके आ सकता हूँ ऑन my salary. तो अपनी सैलरी इंक्रीज करो, just don't try to replicate any lifestyle, otherwise क्या हो जाओगे, broke, पैसे खत्म हो जाएंगे। एक और चीज़ होती है कि हम लोग ना ट्रैक नहीं करते अपने एक्सपेंसेस। हमारे एक्सपेंसेस मैक्सिमम 53 या 54% कुछ ऐसा एक स्टैट्स है, 53-54% लोग अपना ट्रैक ही नहीं करते। इसी के चक्कर में वो जो बोलते हैं ना 15 तारीख के बाद हमको रियलाइज होता है अरे मेरी सैलरी कहाँ जा रही है, वेयर is it going. आप ट्रैक करो। ट्रैक करने के लिए आजकल बहुत सारे ऐप्स आए हैं, don't worry. मेरे को जैसे ही दूसरा एक कोई प्रमोशन मिलेगा मैं वैसा भी कोई ऐप आपको बता दूंगा, पहले इस्तेमाल करके फिर बताऊंगा। कुछ ज़्यादा ही ऑनेस्ट हो गया, बट एनीवेज मैं ज़रूर बताऊंगा। लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए आप उस चीज़ को ट्रैक करो, किस तरह से आप एक्सपेंसेस को टैब रख सकते हो, ये सारी चीज़ें, इन सारी चीज़ों पे आप ध्यान रखोगे तो आप एक अच्छे और बड़ा सा बड़ा निवेशक, बड़ा सा बड़ा इन्वेस्टर, बड़ा सा बड़ा बिजनेसमैन भी ना अपने कंपनी के एक्सपेंसेस का ध्यान बहुत अच्छे से, ऑब्वियसली उन लोगों के पास टैक्स वाले लोग होते हैं, अकाउंट्स वाले लोग रहते हैं, ये सारी चीज़ें रहती हैं। फाइनली एक बहुत अच्छी चीज़ है, एक बहुत अच्छी हैक बताऊंगा आप लोगों को, वो है अपने आप को make it difficult to reach your savings slash emergency fund. हम इंसान बाय नेचर आलसी होते हैं, let's admit, हम लोग आलसी होते हैं। अब अपने आप के लिए डिफिकल्ट बना दो कि अगर मुझे हर महीने आपने डिसाइड किया मैं दस हज़ार रुपये अलग से रखूंगा या फाइव थाउजेंड रुपीज़ अलग से रखूंगा, जिसको मैं सिर्फ इमरजेंसी के लिए रखूंगा, लेकिन आप हमेशा देखते हो कि उसी बैंक अकाउंट में होता ना तो वो खर्च हो ही जाता है। अरे अभी दिवाली आ गई, अरे अभी ये तो अगले महीने कर लेंगे एडजस्ट, ये एडजस्ट कभी होता नहीं, अचानक से एक दिन इमरजेंसी आता है, फंस जाते हो। आप क्या करो, ये फाइव थाउजेंड रुपीज़ के लिए एक अलग बैंक अकाउंट बना लो, सिंपल सा है, चौबीस घंटे के अंदर खुल जाएगा। उसमें ये वाला अमाउंट रखो एक्स्ट्रा वाला, और उसको देखना ही नहीं है, उसको बिल्कुल कतई नहीं देखोगे तो वो अपने आप धीरे धीरे, और इसका ये जो पैसा है ना, इस पर आपको कंपाउंडिंग, आपको इन्फ्लेशन ये नहीं करना, ये अपना इमरजेंसी फंड है, सीधा साधा फंड है। आप और आपकी वाइफ इसमें थोड़ा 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 डालते जाएंगे, एक टाइम के बाद ये बहुत अच्छा कॉर्पस बन जाएगा जिसको आप उड़ा सकते हो। और दूसरा इसी में एक बोनस हैक दे देता हूँ, ब्लो अकाउंट बनाओ। जैसे मेरा एक ब्लो अकाउंट है जिसपे सात साढ़े सात लाख रुपए हर साल का मैं उसमें मैनेज करता हूँ। सबका अलग अलग रहेगा, किसी का हो सकता है थर्टी थाउजेंड हो, किसी का थ्री लाख हो, हो सकता है किसी का सेवेंटी लाख का ब्लो अकाउंट। ब्लो अकाउंट क्या है?
ये अकाउंट मैंने डिसाइड किया हुआ है साल भर में मेरे जो भी टाइम पास खर्चे हैं, जो मेरे को पिज्ज़ा खाना है, मेरे को सबको मान लो आइसक्रीम पार्टी देनी है, ये देनी है, जिससे ना वैल्यू ऐड होगा बट एक्सपीरियंसेस है, मतलब मज़ा आता है। मुझे पता है खर्च नहीं करना चाहिए सारी फालतू चीज़ों पे, लेकिन मैंने बेस्ड ऑन माय इनकम एक छोटा सा परसेंटेज, जो पॉइंट सम परसेंटेज है, वैसे ही आप मैक्स टू मैक्स एक फाइव परसेंट का मैक्स टू मैक्स एक ब्लो अकाउंट बना लो। तो अगर आपकी सैलरी मान लो दस लाख रुपए, तो फाइव परसेंट का एक ब्लो अकाउंट बनाओ जिस पे आप बिंदास, आपके पास एक्सेस है, आपको कुछ नया फालतू शौक हो गया कि दुकान गए, दुकान में ये चीज़ खरीदनी है, खरीद लो। आपको ट्रेड करना है हंड्रेड एक्स लेवरेज के साथ, इसी पैसे से आप कर लो, सिंपल। तो इसको कहते हैं ब्लो अकाउंट। तो आशा करता हूं आज के वीडियो से कुछ नया सीखा है, सीखा है तो मेक श्योर लाइक और शेयर करें। Till then keep learning, keep growing, keep investing and keep trading.